देखिए प्रिशांत किशोर जो अपने जन सुराज अभियान के तहत दो अक्टूबर को उसे पार्टी में तब्दील करते हुए नसर आएंगे इससे पहले लगतार वो मौजुदा सरकार पर हमलेवर साबित होते हुए नसर आ रहे हैं वही नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदफ के खिलाब भी बयान बाजी का दौर यहां पर हम देख रहे हैं मनीश अगर बिहार की बात करें तो जाहिर बात है कि एंडी कुनमे में लगाता इस बात को लेकर जोर आजमाईश है कि किसकी तरफ से कौन सा मुक्यमंत्री का चेहरा होना चाहिए आप देखिए कि समर आज नीतिक महौल बना हुआ है और ऐसे में देखा जा रहा है जेडियू आरजडी भारतिय जंता पार्टी और अन्य दल सियासी में ताल ठोकने के लिए तमाम तयारियां करते वे नजर आ रहे हैं लेकिन देखा जाए पशुपति पारस का एलान कर देना कि 243 सीटों पर अ खड़े होते हैं ऐसे में अब देखना दिल्चस्प होगा कि आने वाले समय में नितीश कुमार एक बार फिर से सत्ता में वापसी कर पाएंगे क्या एंडिय की सरकार बिहार के अंदर दुबारा लोटेगी या फिर आरजडी जेडियू के गड़बंदन की सरकार बनती सबसे पहला सवाल अमनसर से रहेगा अमनसर किस तरीके से इस्तिती देखते हैं कि बिहार के अंदर विदानसभा चुनाओ दौजर पचीस में होना है और समराठ चौधरी नितीश कुमार एक दूसरे की खिलाफ यहां पर कहीं न कहीं सियासी बयानबाजी करते नजर आते है हैं और आप देखना ये भी दिल्चत होगा कि आने वाले समय में बिहार के अंदर एंडिय की सरकार वापस लोटती है और अगर लोटती है तो नितीश कुमार दोबारा से सीम का चेहरा होंगी या फिर समराठ चौधरी को जिम्मेदारी सौप दी जाएगी तो क्या कुछ ल नाम पर महर लगनी चाहिए यह सीना अपनी अलग आनी कहते हैं अगर वहीं जीडियू की बात करें तो जीडियू में नतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं लेकिन क्या इस बार जीडियू भी उनके नाम पर दाव नहीं लगाएगी और उनके बेटे निशान का नाम चर्चौम हैं कि उनके नाम पर महर लग सकती है अब अगर तीसरे गठवंदन के तीसरे सेयोगी दल की बात करें चराखवाजमन की बात करें तो उनके मन में भी कहने हैं कि बिहार में जो है मुख्यमंत्री के पद पर उनको बैठाया जाए और जब उनसे पूचा गया था तो उन्हों कहें जाती रही है कि बाई हम हर एक बार जो कह सकते हैं कि हमारा जो मुख्यमंत्री बनने का सपना बहुं टूट जाता है कि जब भी ज 맞아요 के वो तुलंद आरजेडी के पास चले जाते हैं कि दोनों ही आरजेडी और बीजेपी से कम सीटे होने के बावजूद हर एक बार नितीश कुमार मुख्यमंसरी बनते हुए नजर आते हैं तो यह तो मैजिक उनका है लेगिन क्या इस बार यह मैजिक खतम होता हुए नजर आ सकत हैं कि एक तरह के देखा जाए तो विहार में वो भी अपने आपको इस्टाब्रिश करना चाहते हैं लेकिन मुकाबला जोड़दार हैं यहां पर समराठ चौदरी वरसेज नितीश कुमार नजर आ सकता है और साथ मैं अश्वनी चौबे ने भी बात कही थी कि मुक्यमंसरी अब बीजेपी की तरफ चो होना चाहिए बीजेपी की अगवाई में चिनौल लड़ा जाना चाहिए तो तमाम सारी बात इसको लेकर फिलहाल अभी यह नहीं कहा जाएगा कि सबकुछ मसला सोलच गया बलकि यह कहा जाएगा कि फिलहाल इस पर बात करना कुछ दिनों के लि सीटों पर दावट होकते भी नजर आते हैं यहां पर अगर बात जीतन राम मांजी की कलने तो 25 सीटों की मांग वो करते भी नजर आते हैं इधर चिराग पासवान अड़े हुए हैं तो क्या लगता है कि एंडियों की दलों में ही कही ना कहीं फूट पड़ती भी नजर परशुपती पारस को लेकर अभी नितिश कुमार को नहीं है लेकिन उनको शायद यह बात जरूर लग रही होगी कि अगर मैं ऐसे बयान दूँगा तो शायद कुछ सीटों के पर उनका भला होता हुए नजर आए क्योंकि आपको याद होगा कि एक समय राजजेपाल बनाय जाने की बाते वी उनको लेकर हो रही थी तो हो सकता है कि अपने लिए पद्व पाने की लालसा के तहट वो यह बयान देते हुए नजर आ रहे हैं तो अगला सवाल नाजमीन से रहेगा नाजमीन क्या कुछ लगता है जिस तरीके से बिहार के अंदर विदान सभा चुनाव को लेकर श्तिती बनती हुए नजर आ रही है तो आने वाले समय में अब प्रशांत की शोर भी यहाँ पर एक एलान करते हुए नजर आएंगे इससे पहले लगतार वो मौजुदा सरकार पर हमलवर्थ साबित होते हुए नजर आ रहे हैं वही नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के खिलाब भी बयानबाजी का दौर यहां पर हम देख रहे हैं जहां तेजस्वी यादव को कहलेकर यहां पर चाहिए तो बिहार के मुख्य मंतरी नितीश कुमार को लेकर उनका दावा है कि सिर्फ और सिर्फ वो अपनी राजनीती को चमकाने के लिए मौजूद नजर आते हैं केंद्र के साथ देखा जाए तो नितीश कुमार ने एंडिय के साथ गटबंधन किया और केंद्र में सरक कर सीम चेहरे के रूप में उतरना हो लेकिन जहां प्रशांत के शोर नितीश कुमार के खिलाफ बयान बाजी कर रहे हैं यह तक भी कहते वे नजर आते हैं कि कई ऐसी चीनी मिल भी मौजूद है जो लंबे समय से बंद पड़ी हैं लेकिन मौजूदा सरकार उस पर संग्यान नहीं लेती है यहां पर कई ऐसे युवा हैं जो नौकरियों के लिए बिहार को छोड़कर दूसरे राज्यों का रुख करते वे नजर आते हैं तमाम आरू प्रशांत कि शोर ने नितीश सरकार पर तो लगाए लेकिन साथ इस साथ उन्होंने यह भी दावा किया कि नितीश कुमार है यानि कि नितीश कुमार चाहें तो समराट चौदरी ही नहीं बलकि कई और ऐसे चेहरों को साइट कर सकते हैं और प्र प्रशांत किशूर की राजनीतती इस और इ Herman कर रही है कि जहां वो खुद ऐलान करते हैं कि हम किसी भी पार्टी के साथ गडबंधन नहीं करेंगे जहां तमाम पार्टियों के खिलाफ प्रशान किशोर बोलते वे नजर आते हैं तो वहीं दूसरी तरफ इनके बयान बाजियों के चलते यह दर शाया जा रहा है कि कहीं न कहीं विधान सभा चुनाव से पहले पार्ट वह कोई बड़ा एलान गडबंधन को लेकर भी कर सकते हैं कि अभी गडबंधन को लेकर एलान करना करना कि उनके लिए मुश्किलों भरा सफर हो सकता है इसलिए हो सकता ही कि आने वाले दिनों में यह फैसला भी प्रशान्त किशोर जल्द लेते वे नजर आएं जी चौधरी जिस तरीके से यहाँ पर कोशिशे करते वे नजर आ रहे हैं समराठ चौधरी ही वो चहरा होंगे जो नितीश कुमार का खेल भी गाड़ेंगे फिलार के लिए इतना ही देश और दुनिया से जड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए